नमस्कार, इस वक्त मैं मौजूद हूँ आजमगढ़ में। हमारे पीछे एक सोलर प्लांट आप देख रहे हैं, Solar Painal. आजकल हर घर में बिजली की खासी आवश्यकता है, इसे आप भली बात परिचित हैं। हर घर को बिजली की बहुत आवश्यकता है, बिना बिजली का कोई काम नहीं हो सकता। लेकिन जब उसके बिल आते हैं तो जो बिजली उपभोक्ता हैं कहीं ना कहीं परेशान रहते हैं। अब ऐसे में सोलर प्लांट जो हैं हर क्षेत्र में अपना परचम लहराना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि बिजली की अपेक्षा जो इसकी सर्विस है वो बेहतर है। बिजली में तमाम तरह की समस्याएं मिल सकती हैं आपको, जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में बार बार कटना, और अगर बिजली मिलती भी है तो सही तरीके का वोल्टेज न मिल पाना, जिससे हम कुछ इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। अगर मुझे कंप्यूटर चलाना हो तो भी प्रॉब्लम आती है, अगर मुझे एसी ऑपरेट कर चलाना हो तो भी प्रॉब्लम आती है। मतलब हम कहीं ना कहीं बिजली से पूरी तरीके से संतुष्ट नहीं हैं। हालांकि सरकार तरह तरह के इस पे कोशिश कर रही है, प्लान कर रही है कि इसको जल्द से जल्द सुधारा जाए, लेकिन इस इन सबों के बीच जब से ये सोलर प्लांट जगह जगह लगने शुरू हो गए हैं, और जो हमारा हमारा अपना खुद का जो अनुभव है उसमें हमने अब तक पाया है कि लोग इसकी सेवा से बेहतर तरीके से संतुष्ट हैं। अब बात ये आती है कि आपको हम समझाएं किस तरीके से कि आपको कितने प्लांट की, कितने Solar Painal की आवश्यकता है, आपके क्या खर्चे हैं, इन सब तमाम बातों को लेकर के हम बात करेंगे। हमारे बाजू में आ, क्या नाम हुआ पहले आपका परिचय जानेंगे।
आ, मेरा बिलाल नाम है। आ, मैं प्रोपराइटर हूँ नेचर ग्रीन solar होम का। मैं डिस्ट्रीब्यूटर हूँ loom solar का।
आ, ये प्लांट आपने ही लगाया है?
जी, ये प्लांट हमने लगाया है और ये थ्री फेज़ में स्कूल में लगाए गए हैं। एक्चुअली इसकी शुरुआत ऐसे हुई थी कि ये जो है गांव का क्षेत्र है, तो यहाँ अक्सर बिजली कटौती रहती है जब स्कूल आवर्स होते हैं। अच्छा, जब इसको लगाने के लिए इसके ओनर ने हमें कांटेक्ट किया था तो उस समय कोरोना का फर्स्ट फेज़ जा चुका था और चूँकि कोरोना काल में बच्चे तो स्कूल में आते नहीं थे, मगर ऑफिसेज़ वगैरह चलती थी और लाइट ना होने की वजह से अच्छे खासे डीज़ल में जो इनके खर्च हो गए थे, तो ये स्कूल ने हमसे संपर्क किया और हमने इंस्टॉलेशन किया, जिससे इनका टोटल खर्च जो डीज़ल का था, जेनसेट का, वो माइनस में हो गया, यानी शून्य हो गया। तो उसके बाद फिर आगे जब स्कूल खुले हैं कोरोना के बाद, तो इन्होंने हमसे सेकेंड फेज़ में लगवाया। फिर अभी रिसेंटली हमने इस सिस्टम को लगाया है। अब इस समय पूरा स्कूल solar से ही चलता है। जो कुछ भी यहाँ ज़रूरत है, पंखे हैं या एसी है, जो भी यहाँ है, सारे इक्विपमेंट्स solar से ही चलते हैं। बिजली की का कनेक्शन तक नहीं दिया गया है इसके जो इन्वर्टर्स हैं solar के।
लाल जी, एक बात जानना चाहेंगे, ये काफ़ी संख्या में इनको देख रहा हूँ, इसके पीछे भी panel लगे हुए हैं, विजुअल में आपको दिख रहे होंगे, उधर उधर साइड में भी ज़्यादा काफ़ी संख्या में लगे हुए हैं, यहाँ पर भी लगे हुए हैं। तो इनके लगाने का जो तरीका होता है, आ, कैसे कैसे मैनेज कर पाते हैं, किस तरीके से समझा पाते हैं कि आपको इतना में आपको ये सब मैनेज कर लिया जाएगा? पहले आपको तो बताना पड़ता होगा ना, हर हर व्यक्ति तो जानता नहीं होगा, तो इसे कैसे समझा पाते हैं?
जी जी। नहीं नहीं, ठीक है। आ, पहले हम लोग जो भी यहाँ इक्विपमेंट्स या जो भी साइट होती हैं उस पर जो इक्विपमेंट्स होते हैं उनकी लिस्ट बनाते हैं और उसका कैलकुलेशन किया जाता है कि वो कितनी देर चलना है, उसके वोल्टेज क्या है, वो वो दिन में कितने यूनिट उसके कंजम्पशन होंगे, उसके आधार पे हम जो भी कस्टमर्स होते हैं उनको ये बताते हैं कि आपको इतने Solar Painal की आवश्यकता है, ये सिस्टम आप लगाएँ तो आपका सारा चलेगा। और यही तरीका है कि उसका कैलकुलेशन करने के बाद ही जब हम इसको लगाएंगे तभी ये कामयाब हो पाएगा, अन्यथा किसी बगैर जानकारी के ऐसे ही लगा दिया जाएगा तो वो solar चल नहीं पाता है। तो पहले
अच्छा, कुछ लोगों का आ, कहना होता है, जिससे एक सस्पेंस बना हुआ है कि गर्मी में अच्छा काम करता है, ठंडी और बरसात में इसकी सेवाएं भरपूर हम लोगों को इसका लाभ नहीं मिल पाता है। थोड़ा एक्सप्लेन करें और समझाएं कैसे हो सकता है।
चूँकि solar का मतलब ही होता है सूर्य, तो अगर सूर्य बिल्कुल चमकता हुआ दिखता है तो हमारी जनरेशन ठीक होती है, और अगर बादल आ गया या कोहरा आ गया तो जनरेशन पे फ़र्क पड़ता है। मगर अब चूँकि टेक्नोलॉजी इतनी हाई हो गई है कि हाई टेक्नोलॉजी के हाई एफिशिएंसी के पैनल्स आ गए हैं जो कोहरे में और बरसात के दिनों में भी अच्छी जनरेशन देते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। वैसे भी solar का जो साल होता है वो 300 दिन का कैलकुलेट किया जाता है, जिसमें 100% जनरेशन आएगी। बाकी के जो साठ पैंसठ दिन होते हैं उसमें जनरेशन घटती और बढ़ती रहती है। तो ये चीज़ हम लोग कस्टमर को एक्सप्लेन कर देते हैं ताकि वो अपनी जो उन साठ पैंसठ दिनों की जो व्यवस्था है वो उसी हिसाब से मैनेज करके चलाते हैं, तो परेशानी नहीं होती। हम इसको अगर मैनेज करके चलाएंगे तो solar बहुत ही उपयोगी है और बहुत ही सस्ता है। अगर हम Solar Painal को लगा लेते हैं तो एक कैलकुलेशन ये आता है कि हमारे जो solar के खर्चे हैं वो लगभग तीन से चार साल में पूरे निकल आते हैं। और जो Solar Painal की लाइफ है वो तो कंपनियां वारंटी ही 25 साल और 30 सालों की दे रही हैं, उसके बाद भी Solar Painal चलते हैं। तो बाकी हम तीन चार साल के बाद तो जो भी हम हमारी जो पावर कंजम्पशन है वो तो फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाती है। तो इस तरह से हम अपने पैसे को भी बचा सकते हैं। उसके अलावा पर्यावरण को भी जो है solar की वजह से बहुत लाभ हो रहा है। हम अपने पर्यावरण को भी सुरक्षित रख सकते हैं Solar Painal का इस्तेमाल करके।
बिल्कुल, जो जो panel प्लांट आपने यहाँ पे लगाया हुआ है, इससे जैसे घर में हम क्या-क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन करें कि किन किन चीज़ों को हम चला सकते हैं, उसके लिए कितने प्लांट कितने वाट की आवश्यकता होती है, थोड़ा इसे समझाएं।
घर में चलाने को तो जो भी बिजली से चलते हैं उपकरण, वो सारे उपकरण चलाए जा सकते हैं, बस उसके लोड के कैलकुलेशन का सही होना ज़रूरी है। अगर हम लोड को सही कैलकुलेट कर लेंगे तो Solar Painal से कुछ भी चलाया जा सकता है जो भी बिजली से चलता है। तो अब मान लीजिए कि एक नॉर्मल घर में जैसे तीन चार पंखे चलने होते हैं और एक फ्रिज होता है, वॉशिंग मशीन दिन के समय चलाते हैं, एक एचपी का पंप होता है, इनको चलाने के लिए मुझे लगता है कि तीन से चार किलो वाट के अगर Solar Painal हम लगा लें तो हमारी आवश्यकता पूरी हो सकती है।
कहाँ कहाँ प्लांट है आपके, कहाँ कहाँ सर्विस, किस पूरे इंडिया में कहाँ कहाँ तक आपके सेवाएं चलती हैं जो आपका सर्विस है?
हमारी कंपनी तो पूरे भारतवर्ष में Solar Painal लगा रही है और हर ज़िले में, हर प्रदेश में कंपनी के हमारे ऑफिसेज हैं और हम जो है ये आज़मगढ़ इसके आसपास के जो जनपद हैं या जहाँ से भी रिक्वायरमेंट हमारी आ जाती है, हम वहाँ सर्विस अपनी देते हैं।
कोई कस्टमर आपसे संपर्क करना चाहे और आपसे समझना चाहे इसके बारे में तो उसे कैसे आप समझाएंगे और किस तरीके से क्या सेवाएं, क्या आपके नंबर, इस तरीके से कोई?
नहीं, कस्टमर अगर हमसे संपर्क करना चाहे तो हमारा ऑफिस है आज़मगढ़ में रोडवेज़ करतारपुर बाईपास पे नेचर ग्रीन सोलर होम के नाम से। हम मोबाइल नंबर हमारा है seven eight triple zero three triple one five. इस पर कॉल कर सकते हैं और जो भी क्वेरीज होगी कस्टमर की, हम उसको समझाने का पूरा प्रयास करेंगे और उसको बढ़िया से इंस्टॉलेशन करके देंगे।
बिल्कुल, अभी हम लोग नीचे चलेंगे जहाँ पे इसका पूरा प्लांट लगा हुआ है, जैसे बैटरी इन्वर्टर जो भी लगे हुए हैं, वहाँ चल कर के अभी वहाँ पर भी समझते हैं। तो चलिए वहाँ पर चल के समझने के बाद फिर जो यहाँ की इसके जिनके घर ये लगा हुआ है, जिनके स्कूल में लगा हुआ है, उनसे भी बातचीत करके इसकी सेवाओं के बारे में समझेंगे और आपको समझाएंगे कि इसकी सेवा, इनकी सेवाओं से वो कितना संतुष्ट हैं। तो चलिए, अब ये पीछे अभी आपने मैंने ऊपर इसका पूरा solar जो panel था उसको दिखाया, कितनी भारी संख्या में लगे हुए थे, लेकिन उसका सारा कंट्रोल कहाँ से होता है, बिजली कहाँ से बनती है, ये पीछे आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि ये बैटरियाँ लगी हुई हैं। थोड़ा सा अंदर आ जाइएगा आप। और ये बैटरी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और बारह, बारह बैटरी लगी हैं और ये मेरे ख्याल से इसके इन्वर्टर है, है ना? तो थोड़ा समझाइए।
आ, ये हमारे पूरा कंट्रोल सिस्टम है। Solar Painal से जो एनर्जी जनरेट हो रही है उसको इसमें सप्लाई दिया जाता है और ये हमारे लिए यूजेबल एनर्जी को एसी में कन्वर्ट करके देते हैं। ये हमारे पाँच पाँच किलो वाट के दो इन्वर्टर्स लगे हैं जो पैरेलल हैं, जो स्कूल के जो क्लासरूम्स हैं उनको यहाँ से सप्लाई जाती है। और ये जो हमारा दूसरा वाला इन्वर्टर था, तीसरा वाला, इससे जो स्कूल का जो वो है ऑफिसेज वगैरह हैं उनको सप्लाई जाती है। और
जितनी जितनी गारंटी panel की होती है, क्या उतनी गारंटी इनकी भी होती है?
आ, नहीं, इनकी अलग अलग कंपनियों के अलग अलग वारंटीज़ होती हैं। कुछ कंपनियां दो साल देती हैं, कुछ की पाँच साल होती है। तो जैसे कंपनियों की अपनी पॉलिसी होती है उस हिसाब से वारंटी देती हैं।
बैटरी की क्या कंडीशन है, कितनी आई एच की बैटरियाँ हैं सर?
बैटरी, ये चार बैटरियां हमारी जो है 200 एच की हैं, बाकी ये हमारी डेढ़ डेढ़ सौ एच की आठ बैटरियां हैं। तो ये इन्वर्टर्स एक्चुअली क्या है कि ये ट्रांसफार्मरलेस इन्वर्टर होते हैं। तो इन इनकी विशेषता ये होती है कि ये जो हमारी डीसी करंट जो जनरेट panel कर रहा है उसको मैक्सिमम ये एसी में कन्वर्ट करते हैं, हमारी यूजेबल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। कंपनियों का ये कहना है कि ये 92 टू 98 परसेंट तक जो है जो जनरेशन हो रही उसको कन्वर्ट कर देते हैं। और ये ट्रांसफार्मरलेस इन्वर्टर होता है तो इसकी जो सर्ज पावर होती है वो जो इसकी कैपेसिटी रेटिंग होती है उसके जस्ट डबल होती है, तो इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी आती है। ये 48 वोल्ट में आते हैं और इसके जो इससे एसी करंट निकल रहा है वो भी बहुत ही फाइन होता है।
बैटरी की लाइफ क्या होती होगी लगभग?
बैटरियों, बैटरी की कंपनियां नॉर्मली तीन साल और पाँच साल की वारंटी देती हैं, तो जैसे यूज़ करता है कस्टमर उसी हिसाब से होती है। नॉर्मली जो लेड एसिड के बारे में ये कहा जाता है कि 700 टाइम्स की इसकी लाइफ साइकिल होती है, तो 700 बार ये चार्ज और डिस्चार्ज की जाती हैं। तो अब जहाँ रोज़ डिस्चार्ज हो गई और चार्ज हो गई वहाँ तो थोड़ा जल्दी हो जाती है, लेकिन नॉर्मली पाँच साल की अगर है तो वो चलती हैं बैटरियाँ।
जहाँ तक हमने अपने भी घर लगवाया है तो जहाँ तक मेरा अनुभव है, मैंने इसको समझा है और मैं अपना अनुभव साझा कर रहा हूँ कि इलेक्ट्रिक जो बैटरियाँ चार्ज होती हैं उसकी लाइफ में और इस बैटरी के panel के बैटरी के लाइफ में थोड़ा बहुत फ़र्क तो आ ही जाता है। ये इनकी लाइफ जो होती है काफ़ी अच्छी होती है। अब इसके बारे में, इसकी सेवाओं के बारे, इनकी सेवाओं के बारे में बारे में जिन्होंने लगवाया है वो कितना संतुष्ट हैं, उनसे भी बात करके उनकी भी जो उनका भी उनका जो अनुभव है वो हम आपको साझा करेंगे। हमारे साथ उबैद अहमद जी मौजूद हैं, इनसे जानेंगे कि अब तक का जो इनका अनुभव है बिजली और panel को लेकर के आ, कैसा रहा और क्या समझते हैं और आपको क्या समझाते हैं, इन तमाम मुद्दों पर बात करेंगे। कब से लगा हुआ है panel?
ये लगभग तीन साल हो गए होंगे, तीन साल हो गए हैं।
कैसी सेवाएं हैं इसकी?
सेवाएं बहुत अच्छी हैं और जो इन उनकी सर्विस है वो भी, वो तो panel से भी अच्छी है। क्यों?
अब तक अब तक अब तक इसके पहले तीन साल से पहले बिजली सब कुछ चल रहा होगा आपके यहाँ, जो भी चला होगा, तो बिजली की जो सेवाएं थी और panel की सेवाओं में अंतर क्या दिखा आपको?
नहीं, हमारा स्कूल रूरल एरिया में है तो क्योंकि यहाँ बिजली की बहुत ज़्यादा समस्या थी। समस्या ये थी कि जो शेड्यूल था वो इस सुबह ही में कट जाती थी तो हमें पूरा जनरेटर यूज़ करना पड़ता था। तो उसके बाद जब से हमारा panel लगा है तो हमारा का, काफ़ी कॉस्ट भी बच रहा है। मैं ये कहूँ कि हमारा panel का कॉस्ट भी पूरा निकल गया होगा दो तीन सालों में। तो
जानना चाहेंगे कि क्या क्या इसे आप ऑपरेट कर लेते हैं?
हमारा सारे पूरे जो हम लोड देते थे पूरा हमारा पूरा solar ही पे पूरा स्कूल चल रहा है।
जैसे में
जैसे हमारा समरसेबल है, तीन चार प्रिंटर चलते हैं स्कूल में, बीस सौ दो सौ पंखे चल रहे हैं, तो सारा panel ही के थ्रू हो रहा है।
एसी वगैरह भी आप इस्तेमाल करते हैं?
एसी नहीं है, एसी नहीं यूज़ होता है।
अगर किया जा सकता है तो मुझे लगता है कि
हाँ, अभी ऐसा एसी नहीं है, एसी अभी ज़रूरत नहीं है, लेकिन ज़रूर किया जा सकता है, क्योंकि जब इतना लोड ले रहा है तो एसी भी ले लेगा।
जब से panel लगा है तब से बिजली आपने कितना यूनिट खर्च किया होगा, नियर नियर अबाउट अगर बात किया तो?
बिजली ऐसा कोई खर्च नहीं हुई है, क्योंकि हमारा जो हमारा अभी बिजली का कनेक्शन है लेकिन हम यूज़ नहीं कर रहे हैं उसका। हमारा बाहर से फ्यूज़ निकला हुआ है, वो यूज़ नहीं, ज़ीरो रीडिंग होगी मीटर में। हमारे पास एक मंथली जो फिक्स चार्ज है वही आती है।
कभी ऐसा हुआ कि आपको बिजली की आवश्यकता हो और panel जवाब दे दे गया हो?
नहीं, कुछ जैसे रेनी सीज़न हो गया उसमें थोड़ा इशू आता है, लेकिन कुछ देर के लिए आता होगा सुबह में तो हम जनरेटर यूज़ करते हैं, तो जनरेटर चला लेते हैं, क्योंकि लाइट की यहाँ बहुत ज़्यादा इशू है। रूरल एरिया की वजह से जो शेड्यूल होता है लाइट का वो स्कूल से मैच नहीं होता है, तो हम जनरेटर यूज़ करते हैं।
चलिए, हमसे अपनी जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो आप समझ सकते हैं कि जो इनकी सेवाएं थी और जो उन उसके बारे में भी आपने समझा, और इन्होंने जो जिनके घर जिनके स्कूल में लगा हुआ है, बहुत बड़ा ग्राउंड है यहाँ पे, एक, एक कॉलेज है और यहाँ पर इन्होंने बताया कि ढाई दो सौ पंखे हैं, उसके बाद से समरसेबल है, तमाम ऐसे जो है उपकरण हैं बिजली से जो चलाते थे। अब इससे ये उसका भरपूर लाभ उठा रहे हैं। इन्होंने बताया कि तीन साल में हमने जो जो कॉस्ट लगी थी वो हमारा वसूल हो चुका है और आप समझ सकते हैं कि panel की लाइफ बहुत ज़्यादा होती है और अभी आगे ऐसे ही चलता रहेगा।